बट वाई, आखिर क्यों, पर क्यों, लेकिन क्यों कभी भी आप अगर अंग्रेजी वर्ड में बट वाई इस्तमाल करना चाहते हैं तो हिंदी मुस्का मतलब होता है आखिर क्यों, पर क्यों, लेकिन क्यों इन तीनों के बदले English में एक ही word है और वो है but why Competition किसी भी परतियोगिता या फिर मुकाबला के लिए competition word का इस्तिमाल किया जाता है जैसे कि आप लोग ने स्कूल में सुना होगा या सिखा भी होगा कि हमारे स्कूल में परतियोगिता होने वाला है या आपने सुना होगा कि दो खिलाली के बीच में मुकाबला होगा तो उसको Competition कहते है At Any Cost यानि कि किसी भी कीमत पर या आप ये कह सकते हैं हर कीमत पर या फिर आप ये भी कह सकते हैं हर हाल में वैसे मैंने सिर्फ हिंदी में एक ही वर्ड लिखा हुआ है किसी भी कीमत पर इसलिए मैं आप ये Explain कर रहा हूँ तो At Any Cost किसी भी कीमत पर हर हाल में या किसी भी हाल में आप वर्ड करेंगे इस्तमाल At Any Cost चलते हैं Timid इसका मतलबता है कायर या फिर डर्पोक या फिर आसानी से डरने वाला जो बहुती जल्दी किसी भी बात को लेके डर جाए या फिर कायर तो आप लोग समझती हैं जो किसी काम करने बिजारा कुछ भी क्रेदों चोपी रहते हैं डर्पोक जो डर्पोक होते हैं आपको मुझे लगता हैं, इस्क्राइब करने की जुरूते से, आगे चलते हैं, डिस्कुशन, चर्चा करना, विचार पिमर्ष करना, या फिर बातचीत करना, आप लोग उन्हें देखा होगा कि लोग डिस्कुशन करते हैं, किसी चीज के उपर में, वतलब किसी चीज के वर्ड डिस्कुशन, फिर है देर एंदेन, यानि कि वहीं पर, या फिर बस उसी समय, या बिलकुल तभी, देर एंदेन का मतलब होता है कि तभी के तभी उसी समय पर, ऐसे कि मैंने बोला, कि भाई, तुम्हें तभी के तभी बोलना चाहिए था, तो देर एंदेन इस्तमाल काम को अच्छी तरीके से अंजाम देना या अच्छे से कर लेना उसको बोलते हैं बखुभी तरीके से काम करना या फिर अच्छे तरीके से काम करना तो I hope कि आप लोग समझ गया होंगे कि इन वर्ड का इस्तमाल अंग्रेजी में कैसे करेंगे और बहुत ही असानी के साथ there and then and thoroughly I hope कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी अगर फिर भी आपको लगता है कि इसमें भी कुछ प्रॉब्लम है या कुछ चीज नहीं समझ पाएं आप प्लीज कॉमेंट कीजिएगा मुझे आप सब के आंसर्स का इंतजार रहेगा अगर किसे को कोई प्रॉब्लम होती है त नहीं तो आप समस्गे होंगे है